मध्यप्रदेश लोकसभा चुनाव 2019 में भारी हार के बाद मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार देंगे इस्तीफा। CWC की बैठक में इस्तीफा की पेशकश कर सकते हैं राहुल गांधी। तो स्वागत है आपका Gyan Mitram News चैनल में। मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश के लोकसभा चुनाव 2019 में भारी हार के बाद क्या कमलनाथ सरकार इस्तीफा देंगे, क्योंकि उनके ऊपर बहुत दबाव बनाया जा रहा है। साथ ही CWC की बैठक में इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं राहुल गांधी। तो क्या पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दर्शकों, आपको बता दें, आपने अभी तक हमारे चैनल को इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी लाइक कर दें और साथ ही इसके कमेंट्स कर दें, ताकि इससे संबंधित कमेंट्स कर दें ताकि हम उस पर संबंधित आपको जवाब दे सकें और आप कोई भावना खो जाते हैं, इसलिए इस पर लाइक अवश्य कर दें। चलिए दोस्तों, मेरा समय शुरू करते हैं आज का विषय। दोस्तों, आपको बता दें, देश भर में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद पार्टी में उथल पुथल मच गई है। हार की पड़ताल के लिए शनिवार को पार्टी महामंथन करने वाली है। इस महामंथन के बाद पार्टी में इस्तीफे की पेशकश भी शुरू हो गई है। मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक ऐसी खबरें है कि इस बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इस्तीफा दे सकते हैं। यह दूसरा मौका है जब कांग्रेस को बड़ी पराजय का सामना करना पड़ा है, जबकि पार्टी नेता बड़ी जीत का दावा और राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाने का दावा कर रहे थे। इस करारी हार के से कई सवाल खड़े होने लगे हैं। पार्टी को सिर्फ 52 सीटें मिली हैं। ऐसे में कांग्रेस को एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष का पद मिल पाना मुश्किल लग रहा है। लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या 543 है और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद हासिल करने के लिए कम से कम इसका 10% यानी 55 सीटें की जरूरत होती है और कांग्रेस को केवल 52 सीटें मिली है। 2014 में कांग्रेस को 44 सीटें मिली थी। हार के कारणों को समझने के लिए शनिवार को कांग्रेस कार्य समिति अर्थात CWC की बैठक होने वाली है। पार्टी सूत्रों की माने तो राहुल गांधी CWC की बैठक में इस्तीफा दे सकते हैं। हालांकि अभी तक कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के इस्तीफे संबंधित कोई भी खबर की पुष्टि नहीं हो पाई है। गुरुवार को भी इस तरह की खबरें आई थी कि राहुल गांधी के नए नेताओं के बाद इस्तीफे की पेशकश की है। हालांकि बाद में पार्टी प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने इसे नकार दिया है। कई बड़े मीडिया हाउसेस की रिपोर्ट में भी यह भी कहा जा रहा है कि कांग्रेस के इस खराब प्रदर्शन के बाद सवाल उठने लगे हैं कि क्या कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी इस हार की जिम्मेदार लेते हुए अपने पद से इस्तीफा देंगे।
और इस बीच कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने उनसे मुलाकात की। उसके बाद यूपीए अध्यक्ष और उसकी मां सोनिया गांधी भी मिली हैं। इस मुलाकातों के बाद खबर आई है कि राहुल गांधी ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने की पेशकश की है। बताया जा रहा है कि राहुल गांधी मीडिया के सामने इस्तीफा देना चाहते थे, लेकिन सोनिया गांधी ने कहा कि अगर इस्तीफा की बात करनी है तो कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक में पेशकश करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। हार स्वीकार स्मृति को दी बधाई। दोस्तों आपको बता दें कि गुरुवार को मीडिया के सामने आए राहुल ने हार की 100% जिम्मेदारी मेरी है कहकर उन्होंने कहा कि उनकी लड़ाई विचारधारा की लड़ाई है और कांग्रेस के नेताओं कार्यकर्ताओं को घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनकी पार्टी की विचारधारा जीतेंगी। और उन्होंने कहा है कि पार्टी की कार्य समिति की बैठक में जवाबदेही को लेकर चर्चा होगी। अमेठी में राहुल को स्मृति ईरानी के सामने 55,120 वोटों से हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि केरल की वायनाड सीट से उन्हें 4,31,770 वोटों से जीत मिली है। उन्होंने इससे पहले 2004 में के लोकसभा चुनाव से इस सीट पर जीतते चले आ रहे हैं। राहुल ने कहा है कि वह चुनाव जीत गई हैं और जीत गए हैं और उन्हें इसके लिए बधाई देता हूं। आइए जान लेते हैं एमपी में भी चुनाव के कमलनाथ के इस्तीफे की मांग उठती नजर आ रही है। एमपी में चुनाव के नतीजों के बाद कमलनाथ के इस्तीफे की मांग शुरू हो गई है। भोपाल लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की करारी हार के साथ ही भाजपा ने प्रदेश अध्यक्ष के इस्तीफे की मांग शुरू कर दी है। जनादेश का हवाला देकर मध्यप्रदेश भाजपा ने मांग की है कि मुख्यमंत्री कमलनाथ को इस्तीफा दे देना चाहिए। इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मुख्यमंत्री कमलनाथ को जनभावनाओं का पालन करते हुए पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। भाजपा ने ऐतिहासिक जीत पर प्रदेश भर में जश्न मनाया जा रहा है। प्रदेश भाजपा कार्यालय में गुरुवार को देर शाम तक भाजपा नेता एवं कार्यकर्ता जश्न में डूबे रहे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने मध्यप्रदेश में पार्टी की प्रचंड विजय को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता, राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी की संगठन क्षमता और कार्यकर्ताओं की अथक मेहनत का परिणाम बताया है। साथ ही कहा है कि मध्यप्रदेश में कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया है, इसलिए मुख्यमंत्री कमलनाथ को तुरंत प्रभाव से इस्तीफा दे देना चाहिए। यद्यपि इस्तीफा नैतिकता के आधार पर दिया जाता है, लेकिन कांग्रेस का नैतिकता से कोई संबंध नहीं है, इसलिए जनभावना को ध्यान में रखते हुए इस्तीफा दिया जाना लाजमी बनता है। इसी प्रकार नरेंद्र सिंह ने नरेंद्र मोदी के चमत्कृत नेतृत्व से जीती भाजपा, ये कहना है गोपाल भार्गव का। नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने कहा है कि पूरे देश में मोदी जी के चमत्कृत नेतृत्व और राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की कुशल संगठन क्षमता के बल पर भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड विजय प्राप्त की है। इस विजय से हमारी जिम्मेदारियां और बढ़ेगी, हमें जनता की सेवा करने का और मौका मिलेगा। और इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हमें जनता की सेवा के लिए और अथक परिश्रम करना है। उन्होंने कहा है कि सीट का आशीर्वाद देश की जनता ने दिया है, वहीं मध्यप्रदेश में भी ऐतिहासिक सफलता मिली है। उन्होंने कहा है कि कमलनाथ मुख्यमंत्री एवं प्रदेश अध्यक्ष दोनों दायित्वों को निभा रहे, इसलिए लिहाज से मध्यप्रदेश में आए चुनाव परिणामों पर नैतिकता के आधार पर उन्हें निर्णय लेना चाहिए और इस्तीफा दे देना चाहिए। जनता ने ब्याज सहित बदला ले लिया, यह कहना है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का। दर्शकों, ये थी कुछ जानकारी जो हम आपके लेकर आए थे मध्यप्रदेश की आज की बड़ी, जो मध्यप्रदेश में लोकसभा चुनाव 2019 के विषय में कुछ बड़ी बातें जो कि मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार के इस्तीफे से संबंधित और CWC बैठक में राहुल गांधी देंगे इस्तीफा संबंधित कुछ विशेष जानकारियाँ। तो आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय पसंद आया होगा और यदि पसंद आया तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे Gyan Mitram News channel subscribe कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। दर्शकों, आज के वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।